नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों आज की इस नई वीडियो में जानेंगे, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि यूपी में जितने भी यूनिवर्सिटी या फिर आप कह सकते हैं कॉलेज हैं, उन सभी के जो छात्र थे वो प्रमोट हो चुके हैं। इसके बारे में आप लोग को न्यूज़ I hope मिल चुकी होगी, नहीं मिली है तो मैं आपको बता दूं, जो यूपी के जो फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के B A B S C B com के जो फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के जो छात्र हैं या फिर M A M S C M com के जो फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के छात्र हैं वो प्रमोट हो चुके हैं, यानी कि बिना परीक्षा के अगली क्लास में प्रमोट हो चुके हैं। लेकिन बहुत सारे छात्र को तो मालूम है कि प्रमोट हो चुके हैं, लेकिन किस बेस पे प्रमोट होंगे और वाकई में प्रमोशन जो हो रहा है उसकी परीक्षाएँ नहीं देनी पड़ेंगी, इस तरह की छोटी-छोटी बातें इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं। क्योंकि आप मत सोचिएगा कि आपको प्रमोशन मिल रहा है तो आपको जो नंबर हैं वो ऑटोमेटिक मिल जाएंगे या फिर आपको अच्छे नंबर से पास कर दिए जाएंगे। तो इस छोटी-छोटी बातें इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हैं कि किस हिसाब से आप सभी को प्रमोट किया गया, किस हिसाब से नंबर और कब दिए जाएंगे। सारी जानकारी आपको इस वीडियो मिलने वाली है, तो पूरी जानकारी के लिए आपको वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, जिससे आप लोगों को सही जानकारी मिल सके। यूपी में बहुत सारे यूनिवर्सिटी के छात्र हैं, जैसा कि हमारे चैनल से बहुत सारे छात्र जुड़े हैं। अगर आप यूपी की यूनिवर्सिटी के छात्र नहीं हैं तब भी वीडियो को पूरा देखेंगे। वीडियो को लास्ट में मैं आपके बारे में बात करूंगा। ओके, पहले ये अपडेट देख लेते हैं, एक एक पॉइंट समझिएगा, वीडियो को स्किप मत करिएगा, हटाइएगा मैं, क्योंकि डिटेल में जो जानकारी आपको मिलेगी उससे आप लोगों को समझ में भी आ जाएगा, ठीक है, कि वाकई में हम क्या कहना चाह रहे हैं और आप तक क्या पहुंच, पहुंच रहा है, ठीक है। तो पहले पढ़ते हैं, उसके बाद हम आप लोगों को समझाते हैं। लिखा है कि यूपी university exam 2021 यूजी व पीजी अंतिम वर्ष की परीक्षाएं 13 अगस्त तक बाकी छात्र होंगे प्रमोट। ये अनाउंसमेंट दो तीन दिन पहले, अ, यूपी गवर्नमेंट की तरफ से कर दिया गया था कि छात्रों को प्रमोट कर दिया जाएगा, तब मैंने आप लोगों को इन्फॉर्मेशन कर दिया था। लेकिन जो फाइनल ईयर की परीक्षाएं हैं, अंतिम वर्ष के छात्र हैं, चाहे वो बीए के हों, चाहे बीएससी, चाहे बीकॉम, चाहे एमएससी, चाहे एमकॉम, ठीक है, उनकी परीक्षाएं कंडक्ट कराई जाएंगी। और उसमें साफ लिखा है कि उनकी जो परीक्षाएं वो 13 अगस्त से, ठीक है, 13 अगस्त तक एंड कर दी जाएंगे, यानी कि 13 अगस्त तक उनकी सारी पेपर करा ले जाएंगे। ये अनाउंसमेंट हुआ था उस दिन। हालांकि आने वाले दिनों में डेट बढ़ सकती है या फिर कुछ भी होगा तो उसके लिए मैं आप लोगों को इन्फॉर्मेशन करूंगा, लेकिन अभी के लिए इसी के अकॉर्डिंग आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो तैयारी करिएगा। और फाइनल ईयर के जो छात्र हैं और जो first year second year final year के तीनों ईयर के जो छात्र हैं वो वीडियो को जरूर देखें, क्योंकि फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर वालों के लिए भी इंपॉर्टेंट है और जो फाइनल ईयर वाले हैं उनके लिए, उनकी जो फाइनल ईयर की परीक्षाएं होने वाली हैं वो किस हिसाब से होंगी, वो कैसे कराई जाएंगी, वो भी इस वीडियो में आप लोगों को जानकारी मिल जाएगी। चलिए आगे देखते हैं। लिखा है इसमें, अ, लिखा है कि उत्तर प्रदेश के विश्वविद्यालय और डिग्री कॉलेजों में स्नातक यूजी व स्नातकोत्तर पीजी की अंतिम वर्ष व अंतिम सेमेस्टर की परीक्षा 13 अगस्त 2021 तक संपन्न करा ली जाएंगी। जो फाइनल ईयर अंतिम वर्ष के छात्र हैं, BA first year, oh, sorry, BA third year, BSc third year, BCom third year, MA third year, ठीक है, जो इस फाइनल ईयर के छात्र हैं उनकी परीक्षाएं 13 अगस्त तक सारी करा दी जाएंगी।
और जो उसका रिजल्ट है वो तेरह अगस्त तक यहाँ पर बताया जा रहा है, तेरह सॉरी इकतीस अगस्त तक, तेरह से सारी परीक्षाएँ समाप्त हो जाएंगी और इकतीस अगस्त तक सभी के परिणाम जो हैं वो घोषित कर दिए जाएंगे। ओके, फाइनल ईयर वालों की बात कर रहे हैं। और लिखा है कि बाकी प्रथम वर्ष व द्वितीय वर्ष के जो विद्यार्थी को प्रोन्नत किया जाएगा, उच्च शिक्षा विभाग द्वारा प्रोन्नति का फार्मूला तय करने के बाद विश्वविद्यालय व कॉलेजों को यह निर्देश जल्द भेजे जाने की तैयारी की जा रही है। यानी फर्स्ट ईयर जो सेकेंड ईयर है उनकी जो फार्मूला तय करना है वो कॉलेज या फिर यूनिवर्सिटी अपने अकॉर्डिंग तैयार करेंगी, ठीक है। जो भी, क्योंकि सभी के कुछ मैचिंग तो करेंगे लेकिन कुछ यूनिवर्सिटी के जो रूल्स हैं पर फार्मूले हैं प्रमोट करने के वो चेंज हो सकते हैं, ज़्यादा अंतर नहीं आएगा, थोड़ा बहुत, ठीक है। और क्या लिखा है, लिखा है उत्तर प्रदेश के ऐसे विश्वविद्यालय जहां प्रथम वर्ष की परीक्षाएं हुई हैं वहां द्वितीय सॉरी वहां विद्यार्थियों के द्वितीय वर्ष के अंक प्रथम वर्ष की परीक्षा के अंकों के आधार पर निर्धारित कर उन्हें तृतीय वर्ष में प्रोन्नत कर दी, प्रोन्नति दे दी जाएगी। जहां फर्स्ट ईयर की परीक्षा हो चुकी है, ठीक है, वहाँ पर जो सेकेंड ईयर के जो छात्र हैं, ठीक है, जो सेकेंड ईयर के छात्र हैं उनको प्रथम वर्ष के अकॉर्डिंग उनको नंबर देकर तृतीय वर्ष में उन्हें भेज दिया जाएगा। यानी कि जो द्वितीय में है, द्वितीय वर्ष में जो है उनको प्रथम वर्ष के अकॉर्डिंग उनको, जैसे कि आप बी ए सेकेंड ईयर में है, ओके, ठीक है, इस बार आप बी ए सेकेंड ईयर में थे, पिछले साल आपने बी ए फर्स्ट ईयर का पेपर दिया था, तो इस बार जो आपको नंबर मिलेंगे वो बी ए फर्स्ट ईयर यानी पिछले साल के हिसाब से आपको नंबर देकर आपके तृतीय वर्ष में भेज दिया जाएगा, ओके। और लिखा है कि इसमें विश्वविद्यालय जहां प्रथम वर्ष की परीक्षाएं वर्ष 2020 में नहीं हो पाई थी और विद्यार्थियों को द्वितीय वर्ष में प्रोन्नत कर दिया गया था, वहां छात्र द्वितीय वर्ष की द्वितीय वर्ष की परीक्षा देकर तृतीय वर्ष में प्रोन्नत किए जाएंगे। ध्यान दीजिएगा, वहां छात्र द्वितीय वर्ष की परीक्षा देकर तृतीय में प्रोन्नत किए जाएंगे। ध्यान दीजिएगा, इन छात्रों की परीक्षाएं होंगी जहां पर प्रथम वर्ष के पिछली बार प्रोन्नत किए गए थे, पिछले साल जो छात्र प्रोन्नत किए गए थे वो हैं, उनकी जो द्वितीय वर्ष की परीक्षा देकर ही उनको तृतीय वर्ष में किया जाएगा, ऐसे नहीं किया जाएगा। वो लिखा है कि इसी तरह वार्षिक परीक्षा प्रणाली लागू करने वाले संस्थानों में पीजी के छात्रों को भी प्रोन्नत की जाएगी। सेम शेड्यूल रहेगा पीजी वालों के लिए भी। और डिटेल में समझिए, उच्च शिक्षा विभाग द्वारा परीक्षा को लेकर लखनऊ विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर आलोक राय सहित तीन कुलपतियों की बनाई गई उच्च स्तरीय कमेटी के सुझाव के अनुसार यूजी व पीजी में सेमेस्टर प्रणाली के तहत पढ़ाई पढ़ाई कर रहे विश्वविद्यालय व कॉलेजों में जहां प्रथम सेमेस्टर की परीक्षा हो चुकी हैं लेकिन द्वितीय सेमेस्टर की परीक्षाएं नहीं हुई हैं, वहां उनके प्रथम सेमेस्टर के अंकों के आधार पर द्वितीय सेमेस्टर में प्रोन्नत किया जाएगा। ऐसे संस्थान जहां तृतीय व विषम सेमेस्टर की परीक्षाएं हो चुकी हैं वहां उनके अंकों के आधार पर चतुर्थ वर्ष सब सेमेस्टर की सब सेमेस्टर में प्रोन्नत की जाएगी। ओके, सेमेस्टर वाले के लिए ये इंपॉर्टेंट है। और लिखा है कि फिलहाल यूजी पीजी यूजी पीजी अंतिम वर्ष व अंतिम सेमेस्टर के साथ ऐसा संस्थान जहां यूजी द्वितीय वर्ष की परीक्षाएं भी कराई जाएंगी, वहां प्रश्न पत्र में बहु बहुविकल्पीय यानी कि ऑब्जेक्टिव सवाल ही पूछे जाएंगे। एक विषय के एक विषय के सभी प्रश्नों पत्रों को सम्मिलित करके करते हुए एक प्रश्न ही तैयार किया जाएगा, यानी छात्र को एक विषय में सिर्फ एक ही पेपर देना होगा। फिलहाल उच्च शिक्षा विभाग द्वारा प्रोन्नति का फार्मूला तय करने के बाद विश्वविद्यालय व कॉलेजों को यह निर्देश जल्द भेजे जाने की तैयारी की जा रही है। जैसे कि बी में तीन सब्जेक्ट होते हैं, तीन सॉरी एक सब्जेक्ट के तीन पेपर होते हैं, तो आप सभी को मालूम है कि उसमें एक ही पेपर तैयार किया जाएगा, तीन नहीं रहेंगे, सिर्फ एक ही रहेगा, एक ही वो भी ऑब्जेक्टिव होगा, यानी कि टिक करने वाले होंगे, वो एम आर सीट पे होंगे, ठीक है। एक क्वेश्चन रहेगा, चार ऑप्शन, एक टिक करना होगा। देखिए जो प्रथम वर्ष के जो छात्र थे, ठीक है, उनको जो प्रमोट किया गया था पिछले साल, ठीक है, तो इस बार क्योंकि पिछले भी साल प्रमोट किया गया था, इस साल भी प्रमोट किया जा रहा है, ठीक है, तो जो अगले वर्ष जब उनकी परीक्षाएं होंगी 2022 में, 2022 में जो परीक्षाएं होंगी उसी के हिसाब से इस वर्ष के जो 2021 की जो नंबर है द्वितीय वर्ष के, वो तय किए जाएंगे जब आप पिछले साल परीक्षाएं देंगे। ध्यान में रखिएगा, पिछले साल जब आप जो जो पिछली बार प्रमोट हुए हैं उन छात्र, वो जो छात्र हैं उनको जब तृतीय वर्ष यानी कि जब बी ए बी ए की जो परीक्षाएं होंगी 2022 में, उसके हिसाब से नंबर दिए जाएंगे। बस आप लोगों को प्रमोट किया जाएगा, नंबर तय होंगे पिछले साल के ही अकॉर्डिंग। और लिखा है कि जो प्रयोगात्मक यानी प्रैक्टिकल जो एग्जाम है वो आप लोगों के यहाँ पर लिखा प्रायोगिक परीक्षा के अंक लिखित के आधार पर तय होंगे। विश्वविद्यालय डिग्री कॉलेजों में प्रायोगिक परीक्षाएं नहीं होंगी, लिखित परीक्षा के आधार पर प्रैक्टिकल के अंक भी तय किए जाएंगे। मौखिक परीक्षाएं ऑनलाइन आयोजित की जाएंगी। जो मौखिक परीक्षाएं हैं वो ऑनलाइन ही आयोजित की जाएंगी। और जो प्रैक्टिकल जो आप सभी के एग्ज़ाम है वो आप सभी के जो हैं वो आपको जो आपकी परीक्षाएं जो लिखित हैं उसी के अकॉर्डिंग आप लोगों को अंक प्रोवाइड किए जाएंगे। तो ध्यान दीजिएगा, जो फर्स्ट, फिर से मैं समझा दूं, जो फर्स्ट ईयर वाले जो छात्र हैं, ठीक है, उनकी जब 2022 में परीक्षाएं होंगी, फर्स्ट ईयर वाले जो हैं जब उनकी 2022 में द्वितीय वर्ष की जो परीक्षा होंगी तब उनको द्वितीय वर्ष की जो नंबर मिलेंगे उनको उसी के हिसाब से प्रथम वर्ष के अंक निर्धारित किए जाएंगे। जो फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में लगातार प्रमोट हो रहे हैं उनको जब तृतीय वर्ष में जाएंगे तो उनको द्वितीय वर्ष के भांति उनको नंबर दिए जाएंगे। ये फार्मूला तय हुआ है और यही सारा न्यूज़ है जो कि आपको बहुत ही जानना ज़रूरी है। और फिलहाल अभी के लिए यही सारी अपडेटें हैं और यही सारी जो न्यूज़ आई है वो मैं आप तक प्रोवाइड कर रहा हूँ। आने वाले दिनों में अगर कोई अपडेट होता है, कोई और भी बदलाव होता है तो हम आप लोगों को इन्फॉर्मेशन कर देंगे, ठीक है। तो आप लोग को आई हो समझ में आ गया होगा कि जो प्रथम वाले छात्र हैं प्रथम वर्ष के, उनकी जो परीक्षाएं हैं उनको प्रमोट कर ही दिया गया। जब द्वितीय वर्ष में उनकी परीक्षाएं होंगी तब उनको उसी के हिसाब से नंबर दिए जाएंगे। और जो बहुत सारे पिछले साल बहुत सारी यूनिवर्सिटी में पेपर हो चुके थे, पिछले साल फर्स्ट ईयर वाले के पेपर हो चुके थे, तो फर्स्ट ईयर वालों को तो हिसाब से नंबर मिल ही गए। इस बार जब वो द्वितीय में थे, इस बार जब तृतीय में जाएंगे तो उनको प्रथम वर्ष के अकॉर्डिंग ही नंबर उनको दे दिए जाएंगे। लेकिन जिनकी परीक्षाएँ ही नहीं हुई थी उनको जब 2022 में परीक्षा देंगी तब उनको नंबर मिलेंगे।
I hope आप सबको सभी को सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अभी भी कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है, बेशक कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई देने की हम पूरी कोशिश करेंगे। हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।